हेलो दोस्तों, I am Aayushi Gupta and welcome to my YouTube channel AGC classes. इस वीडियो में हम लोग बहुत ही एडवांस word meaning के बारे में सीखने वाले हैं। ओके, तो ये वीडियो को एंड तक देखना और अगर आप लोग न्यू हो और ये वीडियो पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। अब बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो को तुरंत स्टार्ट करते हैं। ओके, पहलवान एथलीट, एथलीट। विरोधी मतलब कि जो कि किसी कॉन्टेस्ट में अपोजिशन का जो रहता है ना पर्सन, उसको हम लोग कहते हैं विरोधी। एडवर्सरी, एडवर्सरी। आक्रमणकारी मतलब वो पर्सन जो कि अटैक करता हो उसको हम लोग कहते हैं आक्रमणकारी। एसाइलेंट, एसाइलेंट। निपुण जो कि हर काम में निपुण हो, अच्छा हो, हर काम को कर सकता हो, उसको हम लोग कहते हैं एकम्प्लाइसमेंट, एकम्प्लाइसमेंट। ओके, आकांक्षी मतलब कि होता है जो कि बहुत ही ज़्यादा इच्छुक होता है। एस्पिरेंट, एस्पिरेंट। पुरातत्व मतलब कि प्राचीन वस्तु का विद्या, प्राचीन वस्तु के बारे में पढ़ने वाले को आर्कियोलॉजी कहते हैं, आर्कियोलॉजी। ज्योतिष विद्या एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोनॉमी। इसमें हम लोग सन, मून, स्टार्स एक्सेट्रा के बारे में पढ़ते हैं। ओके, गर्भपात एबॉर्शन, एबॉर्शन। चेतना शून्य करने वाला औषधि या बेहोश करने वाला औषधि एनेस्थेटिक्स, एनेस्थेटिक्स। जड़ैया बुखार मतलब कि मलेरियल फीवर, इसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं एग्यू, एग्यू। प्रबंध करना एडमिनिस्टर, एडमिनिस्टर। शारीरिक पीड़ा मतलब कि फिजिकल या मेंटल पेन एगोनी, एगोनी। अंग विच्छेद मतलब कि अगर किसी का सर्जरी के द्वारा हाथ कट जाता है या पैर कट जाता है तो उसको हम लोग कहते हैं इंग्लिश में एम्प्यूटेशन, एम्प्यूटेशन। सच्चा या विश्वसनीय ऑथेंटिक, ऑथेंटिक। लय में करना या एक ताल में करना एट्यून्ड, एट्यून्ड। छिपा हुआ एब्स्ट्रूज, एब्स्ट्रूज। दृढ़ता से कहना एवर, एवर मतलब पॉजिटिवली कहना। स्वचालित ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक। अपने हाथ का लिखा हुआ हस्ताक्षर ऑटोग्राफ, ऑटोग्राफ। वायु भार मापक यंत्र बैरोमीटर, बैरोमीटर। तराजू बैलेंस, बैलेंस। दलदली बोगी, बोगी मतलब कि जो कि बिल्कुल दलदल जैसा नहीं होता उसको हम लोग कहते हैं दलदली, और उसको इंग्लिश में कहते हैं हम लोग बोगी, बोगी।
हानिकारक, बेलफुल बेलफुल। आशीर्वाद मतलब किसी पुरोहित या ईश्वर के द्वारा जो आशीर्वाद दिया जाता है उसको हम लोग कहते हैं बेनेडिक्शन बेनेडिक्शन। ईश्वर निंदा मतलब जो ईश्वर का निंदा करता है, उनका अपमान करता है, उसको हम लोग कहते हैं ब्लास्फेमी ब्लास्फेमी। अंगरक्षक, बॉडीगार्ड बॉडीगार्ड। भार या पक्षपात मतलब किसी एक साइड होना पक्षपात कहलाता है, ओके, उसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं बायस बायस। अशिक्षित, बुरिश बुरिश। निर्दयी पुरुष, बुली बुली। निर्दयी पुरुष मतलब इसमें बुली में ये हो गया कि कोई बहुत ही स्ट्रांग मैन या कोई भी स्ट्रांग पर्सन अपने नीचे वाले पर्सन को दबाता है, धमकाता है, तो उसको हम लोग कहते हैं बुली, ओके, कि वो उसके साथ बुली कर रहा है। आकस्मिक, casual casual. I hope guys you understand. और अगर आप लोगों को कोई भी दिक्कत होगा तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता देना। And thanks for watching, bye, take care.